इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा अधीनस्थ बोर्ड यानी कि R S M S S B board द्वारा कल संगणक भर्ती परीक्षा की आंसर की जारी की गई है। अब आप क्वेश्चन पेपर पर आपत्ति दर्ज करवा सकते हो, कौन-कौन से क्वेश्चन पर आपत्ति दर्ज करवा सकते हो और कैसे दर्ज करनी है आपको आपत्ति, उसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करूंगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि अभी तो मैं आपको बताऊंगा कैसे दर्ज करनी है आपत्ति और जब लिंक एक्टिव होगा तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप आपत्ति दर्ज करके बताऊंगा, इसलिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन भी ऑन कर दीजिए ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो आप देख सकते हो कल प्रेस नोट जारी किया अधीनस्थ बोर्ड ने 28 की डेट में, जिसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि बोर्ड द्वारा दिनांक 3/3/2024 को आयोजित संगणक सीधी भर्ती परीक्षा 2023 का मास्टर प्रश्न पत्र तथा उसकी प्रारंभिक उत्तर कुंजी बोर्ड की वेबसाइट पर अपलोड कर दी गई है। यानी कि कल आपके परीक्षा कोड 92 यहाँ लिखा हुआ है, इसके क्वेश्चन पेपर और आंसर की आपके बोर्ड की ऑफिशियली वेबसाइट पर अपलोड कर दी गई है। आगे लिखा हुआ है, यदि किसी परीक्षार्थी को प्रश्न पत्र में सम्मिलित किसी भी प्रश्न या उसके उत्तर के संबंध में कोई भी आपत्ति हो, आपत्ति किसी भी तरह की हो सकती है, ट्रांसलेशन प्रॉब्लम की हो सकती है, या एक से ज़्यादा ऑप्शन सही हो गए इस तरह की भी हो सकती है, या क्वेश्चन गलत अपलोड कर दिया इस तरह की भी हो सकती है, या आंसर में कोई प्रॉब्लम आ गई इस तरह की भी हो सकती है। यानी कि आपत्ति किसी भी तरह की हो सकती है, या फिर आंसर भी गलत शो कर दिया हो बोर्ड ने और राइट आंसर कुछ और है। तो किसी भी तरह की कोई भी आपत्ति हो तो निर्धारित शुल्क के साथ दिनांक 3/4/2024 को समय 1 बजे मध्य रात्रि से दिनांक 5/4/2024 तक समय तेईस उनसाठ बजे मध्य रात्रि तक अपना ऑनलाइन आपत्ति बोर्ड की वेबसाइट पर दर्ज करवा सकते हो। यानी कि अगर आपको किसी भी क्वेश्चन पे डाउट है या आंसर में डाउट है तो आप आपत्ति 3 अप्रैल को लगा सकते हो। कैसे लगानी उसके बारे में आगे चर्चा करूंगा और 3 अप्रैल को जैसे ही विंडो ओपन होगी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप आपत्ति दर्ज करके बताऊंगा, इसलिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। 3 अप्रैल की मध्य रात्रि को 1 बजे लिंक एक्टिव रहेगा, जो कि आपके 5 अप्रैल की रात को ग्यारह बजकर उनसाठ बजे तक एक्टिव रहेगा। इस बीच आप कभी भी ऑनलाइन आपत्ति दर्ज करवा सकते हो। आगे लिखा हुआ है, परीक्षार्थी को परीक्षा में अलग-अलग सेट के प्रश्न पत्र उपलब्ध कराए गए हैं। आगे मैं आपको क्वेश्चन भी बताने जा रहा हूं कि कौन-कौन से क्वेश्चन पर आपको आपत्ति दर्ज करवानी चाहिए विद प्रूफ के साथ, और आपको कौन-कौन से क्वेश्चन डाउट लग रहे हैं इसका भी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर जवाब दें, और आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं आंसर की के बाद इसका भी जवाब हमें जरूर बताएं। आगे लिखा, अपलोड किए गए मास्टर प्रश्न पत्र में उनको उपलब्ध कराए गए प्रश्न पत्र के सभी प्रश्न अलग-अलग क्रमांक पर सम्मिलित हैं। इनके प्रश्न पत्र में किसी प्रश्न के उत्तर के लिए विकल्पों का क्रम भी अपलोड किए गए मास्टर प्रश्न पत्र के प्रश्न के उत्तर के विकल्पों में भिन्न क्रम में हो सकता है। अतः यह सूचित किया जाता है कि बोर्ड की वेबसाइट पर अपलोड किए गए मास्टर प्रश्न पत्र की प्रश्न संख्या व उत्तर के विकल्पों के क्रम के आधार पर ही अपनी आपत्ति दर्ज करें। यानी कि आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट है, जो आपके पास क्वेश्चन पेपर है, जो आपने परीक्षा में आपको मिला था, उसके अकॉर्डिंग आपको आपत्ति दर्ज नहीं करवानी है। जैसे कि आपके पास जो क्वेश्चन पेपर है, आपको उसमें 12 नंबर क्वेश्चन में अगर डाउट है तो कल जो बोर्ड ने ऑफिशियली पेपर अपलोड किया है उसमें देखिए जो आपका 12 नंबर का क्वेश्चन है वो कितने नंबर पे, अगर वो 7 नंबर पे है तो आप जो आपत्ति दर्ज करवाओगे वो 7 नंबर क्वेश्चन पे करवाओगे, न कि 12 नंबर पर, क्योंकि आपको आंसर की में आपत्ति है और क्वेश्चन पेपर में आपत्ति है तो आपको जो बोर्ड की कल वेबसाइट पर अपलोड किए गए हैं उसके अकॉर्डिंग ही आपत्ति दर्ज करवानी है। आगे लिखा है बोर्ड द्वारा प्रत्येक आपत्ति का शुल्क रुपये सौ निर्धारित किया गया है, यानी कि पर क्वेश्चन आपका सौ रुपये चार्ज लगेगा। अगर आपने तीन क्वेश्चन में आपत्ति लगाई तो आपका तीन सौ रुपये चार्ज लगेगा, दो क्वेश्चन पे आपत्ति लगाई तो दो सौ क्वेश्चन सॉरी दो सौ रुपये का चार्ज लगेगा। अब आपत्ति कैसे दर्ज करनी है आगे लिखा हुआ है। आपत्ति दर्ज करने के लिए S S O I D के माध्यम से देय शुल्क ई मित्र पेमेंट गेटवे या ई मित्र क्योस्क पर जितने प्रश्नों पर आपत्तियां करनी है उसके अनुसार प्रति प्रश्न रुपये सौ की दर से देय शुल्क का भुगतान करें। भुगतान के लिए सर्विस चार्ज ई मित्र द्वारा अलग से वसूल किया जाएगा। शुल्क के अभाव में आपत्तियां स्वीकार नहीं की जाएगी। अगर आपने पेमेंट नहीं किया और आपत्ति दर्ज कर ली तो आपकी आपत्ति है वो स्वीकार नहीं की जाएगी। इसका लिंक आपके वापस से बताया गया तीन अप्रैल से लेकर पाँच अप्रैल तक एक्टिव रहेगा, उसके बाद निष्क्रिय हो जाएगा। अन्य किसी माध्यम से आधार निर्धारित तिथि के बाद भेजी गई आपत्ति स्वीकार नहीं की जाएगी। यानी कि इस लिंक की जो डेट दे रखी है इसके बाद अगर आपने ऑफलाइन के माध्यम से भी बोर्ड को आपत्ति भेजी है तो वो स्वीकार नहीं की जाएगी। अब आपको आपत्ति कैसे दर्ज करनी है इसके बारे में बता देता हूँ। जब तीन तारीख को लिंक एक्टिव होगा तब आपको S S O I D login करना है, उसमें माई रिक्रूटमेंट में जाओगे, उसके बाद आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा एडमिट कार्ड पर, उस पर क्लिक करोगे तब आपको एक और नीचे ऑप्शन देखने को मिलेगा क्वेश्चन ऑब्जेक्शन, उस पर जब क्लिक करोगे तो आपके सामने पेपर ओपन हो जाएंगे, यानी कि एग्जाम के नाम आ जाएंगे, जितने भी आपने एग्जाम फॉर्म फिल किए थे उनके नाम आ जाएंगे और उसमें आपको संगणक एग्जाम के सामने ऑप्शन देखने को मिलेगा ऑब्जेक्शन का, और उस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही लिंक एक्टिव होगा तभी वो आपका पेज ओपन होगा। उसके बाद आप जिस तरह से आपत्ति दर्ज कराना चाहते हो, जिस जिस क्वेश्चन की वो दर्ज करवा सकते हो। बाकी जैसे लिंक एक्टिव होगा मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, इसलिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। अब मैं उन क्वेश्चन की चर्चा करूंगा जिन पर आपको आपत्ति दर्ज करवानी ही चाहिए और प्रूफ के साथ। अगर आपके पास प्रूफ नहीं है तो आप आपत्ति दर्ज ना कराएं। जैसे कि आप देख सकते हो कल बोर्ड द्वारा पेपर अपलोड किया गया, उसमें सात नंबर का क्वेश्चन है, आहड़ का प्राचीन नाम क्या था। इसके में आपके पास ऑप्शन था धूलकत यानी कि धूलकेत, बेराट, आगाटपुर, ताम्रवती, अनुत्तरित प्रश्न। अब इसका करेक्ट आंसर बोर्ड ने ताम्रवती माना है, लेकिन इसमें बहुत किताबों में आगातपुर भी दे रखा है, धूलकट भी दे रखा है, इसलिए इसमें आपको आपत्ति दर्ज करवानी ही चाहिए। सेवन नंबर क्वेश्चन जो कि बोर्ड की वेबसाइट पर अपलोड क्वेश्चन पेपर है, उसमें जो सेवन नंबर क्वेश्चन है उस पर बहुत लोगों को डाउट है। आपको किन किन क्वेश्चन पर डाउट है इसका भी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दूसरा इस क्वेश्चन पर डाउट आया है कि M S power point window पर प्रश्नवाचक चिन्ह क्या दर्शाता है।
आपके पास ऑप्शन है title bar, status bar, menu box, formatting bar, अनुत्तरित प्रश्न। इसका बोर्ड ने आंसर माना है मेन्यू बॉक्स। अगर आपको इसमें डाउट है तो आप इस पर भी आपत्ति दर्ज करवा सकते हो। और एक और क्वेश्चन है आपका जो लास्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2005 में सूचकांक 100 है, 2006 में चार चार प्रतिशत की वृद्धि हुई है, सात में छः प्रतिशत की गिरावट हुई है, आठ में चार प्रतिशत चार प्रतिशत की गिरावट हुई है, नौ में तीन प्रतिशत की वृद्धि हुई है। 2007 को आधार वर्ष मानते हुए 2008 का सूचकांक ज्ञात करना है। आपके पास ऑप्शन था पंचानवे पॉइंट पाँच, तिरानवे पॉइंट आठ पाँच, चौरानवे, छिन्नू या अनुत्तरित प्रश्न। तो बोर्ड ने जो इसका आंसर तिरानवे पॉइंट आठ पाँच माना, लेकिन इसका आंसर 96 होगा, इसलिए इस पर भी आप आपत्ति दर्ज करवा सकते हो। इनके अलावा और भी किसी क्वेश्चन पर आपको डाउट है तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि जैसे ही लिंक एक्टिव होगा मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताऊंगा कि किस तरह से आप क्वेश्चन पर ऑब्जेक्शन लगा सकते हो। और कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर पूछें।